जय श्री राधे। आपके अपने यूट्यूब चैनल आचार्य पंडित अजय शर्मा में बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज आप सुनेंगे Vishnu Puran के प्रथम अंश में सातवें अध्याय की कथा। अगर आपने पिछले अध्याय की कथा श्रवण नहीं की है तो हमारे यूट्यूब चैनल पर वीडियो अपलोड हो चुकी है, तो कृपा करके अवश्य सुनें। Vishnu Puran के प्रथम अंश में सातवें अध्याय में मरीचि आदि प्रजापतिगण, तामसिक सर्ग, स्वयंभव मनु और शतरूपा तथा उनकी संतान का वर्णन किया गया है। आइए कथा प्रारंभ करते हैं। बोलिए विष्णु भगवान की जय, लक्ष्मी नारायण भगवान की जय। श्री पाराशर जी बोले, फिर उन प्रजापति के ध्यान करने पर उनके देह सर्वभूतों से उत्पन्न हुए शरीर तथा इंद्रियों के सहित मानस प्रजा उत्पन्न हुई। उस समय मतिमान ब्रह्मा जी के जड़ शरीर से ही चेतन जीवों का प्रादुर्भाव हुआ। मैंने पहले जिसका वर्णन किया है, देवताओं से लेकर स्थावर पर्यंत वे सभी त्रिगुणात्मक चर और अचर जीव इसी प्रकार उत्पन्न हुए। जब महाबुद्धिमान प्रजापति की वह सब प्रजा पुत्र पौत्रादि क्रम से और न बढ़ी, तब उन्होंने भृगु, पुलस्त्य, पुलह, क्रतु, अंगिरा, मरीचि, दक्ष, अत्रि और वशिष्ठ इन अपने ही सदृश अन्य मानस पुत्रों की सृष्टि की। पुराणों में ये नौ ब्रह्मा के माने गए हैं। फिर ख्याति, भूति, संभूति, क्षमा, प्रीति, सन्नति, ऊर्जा, अनुसूया तथा प्रसूति इन नौ कन्याओं को उत्पन्न कर उन्हें उन महात्माओं को तुम उनकी पत्नी हो ऐसा कहकर ऐसा कहकर सौंप दिया। ब्रह्मा जी ने पहले जिन सनकादियों को उत्पन्न किया था, वे निरपेक्ष होने के कारण संतान और संसार आदि में प्रवृत्त नहीं हुए। वे सभी ज्ञान संपन्न, विरक्त और मत्सर आदि दोषों से रहित हैं। उन महात्माओं को संसार रचना से विष्णु की त्रिलोकी को भस्म कर देने वाला महान क्रोध उत्पन्न हुआ। हे मुने, उन ब्रह्मा जी की क्रोध के कारण संपूर्ण त्रिलोकी ज्वाला मालाओं से अत्यंत देदीप्यमान हो गई। उस समय उनकी टेढ़ी भ्रुकुटी और क्रोध संतप्त ललाट से दोपहर के समय सूर्य के समान प्रकाशमान रुद्र की उत्पत्ति हुई। उनका अति प्रचंड शरीर आधा नर और आधा नारी रूप था। तब ब्रह्मा जी अपने शरीर का विभाग करके ऐसा कहकर अंतर्ध्यान हो गए। ऐसा कहे जाने पर उन रुद्र ने स्त्री और पुरुष दोनों भागों को अलग अलग कर दिया और फिर भागों को ग्यारह भागों में विभक्त किया तथा स्त्री भाग को सौम्य, क्रूर, शांत, अशांत और श्याम गौर आदि कई रूपों में विभक्त कर दिया। तदनंतर हे द्विज, अपने से उत्पन्न होने ही स्वरूप स्वयंभुव मनु को ब्रह्मा जी ने प्रजा पालन के लिए प्रथम मनु बनाया। उन स्वयंभुव मनु ने अपने ही साथ उत्पन्न हुई तप के कारण निष्पाप शतरूपा नाम की स्त्री को अपनी पति रूप में ग्रहण किया। हे धर्मज्ञ, उन स्वयंभुव मनु ने शतरूपा देवी ने प्रियव्रत और उत्तानपाद नामक उत्तानपाद नामक दो पुत्र तथा उदार रूप और गुणों से संपन्न प्रसूति और आकृति नामक दो कन्याएं उत्पन्न हुई। उनमें से प्रसूति को दक्ष के साथ तथा आकृति को रुचि प्रजापति के साथ विवाह कर दिया। हे महाभाग, रुचि प्रजापति ने उसे ग्रहण कर लिया। तब उन दंपति से यज्ञ और दक्षिणा ये युगल जुड़वा संतान उत्पन्न हुई। यज्ञ से दक्षिणा के बारह पुत्र हुए जो स्वयंभुव मनु मनवंतर में याम नाम के देवता कहलाए तथा दक्ष ने प्रसूति से चौबीस कन्या उत्पन्न की। मुझसे उनके शुभ नाम जानो। श्रद्धा, लक्ष्मी, धृति, तुष्टि, मेधा, पुष्टि, क्रिया, बुद्धि, लज्जा, बपु, शांति, सिद्धि और तेरहवीं कीर्ति। इन दक्ष कन्याओं को धर्म ने पत्नी रूप में ग्रहण कर लिया। उनमें से छोटी ग्यारह कन्याएं ख्याति, सती, संभूति, स्मृति, प्रीति, क्षमा, संतति, अनुसुईया, ऊर्जा, स्वाहा और स्वधा थी। हे मुनिसत्तमा, इन ख्याति आदि कन्याओं को क्रमशः भृगु, शिव, मारीचि, अंगिरा, पुलस्त्य, पुलह, क्रतु, अत्रि, वशिष्ठ इन मुनियों तथा अग्नि और पितरों ने ग्रहण कर लिया। श्रद्धा से काम चला, लक्ष्मी से दर्प, धृति से नियम, तुष्टि से संतोष और पुष्टि से लोभ की उत्पत्ति हुई तथा मेधा से श्रुत, क्रिया से दंड, नय और विनय, बुद्ध से बोध, लज्जा से विनय, बपू से उनका पुत्र व्यवसाय, शांति से क्षेम, सिद्धि से सुख और कीर्ति से यश का जन्म हुआ। ये ही धर्म के पुत्र हैं। रति ने काम से धर्म के पौत्र हर्ष को उत्पन्न किया। अधर्म की स्त्री हिंसा थी, उससे नम्रत नामक पुत्र और निकृति नामक की कन्या उत्पन्न हुई। उन दोनों से भय और नरक नाम के पुत्र तथा उनकी पत्नियां माया और वेदना नाम की कन्याएं हुई। उनमें से माया ने समस्त प्राणियों का संहार करता मृत्यु नामक पुत्र उत्पन्न किया। वेदना ने भी रौरव नरक के द्वारा अपने पुत्र दुख को जन्म दिया और मृत्यु से व्याधि, जरा, शोक, तृष्णा और क्रोध की उत्पत्ति हुई। ये सब अधर्म रूप हैं और दुखोत्तर नाम से प्रसिद्ध हैं, क्योंकि इनसे परिणाम में दुख ही प्राप्त होता है।
इनके ना कोई स्त्री है ना संतान, ये सब ऊर्ध्वरेता है। हे मुनि कुमार, ये भगवान विष्णु के बड़े भयंकर रूप हैं और ये ही संसार के नित्य प्रलय के कारण होते हैं। हे महाभाग, दक्ष, मरीचि, अत्रि और भृगु आदि प्रजापतिगण इन जगत के नित्य सर्ग के कारण हैं तथा मनु और मनु के पराक्रमी सन्मार्ग परायण और सूर वीरपुत्र राजागण इस संसार की नित्य स्थिति के कारण हैं। मैत्रेय जी बोले, हे ब्राह्मण, आपने जो नित्य स्थिति, नित्य स्वर्ग और नित्य प्रलय का उल्लेख किया, सो कृपा करके मुझसे इनका स्वरूप वर्णन कीजिए। पाराशर जी बोले, जिनकी गति कहीं नहीं रुकती, वे अचिंतात्मा सर्वव्यापक भगवान मधुसूदन निरंतर इन मनु आदि रूपों से संसार की उत्पत्ति, स्थिति और नाश करते रहते हैं। हे द्विज, समस्त भूतों का चार प्रकार का प्रलय है, नैमित्तिक, प्राकृतिक, आंतिक और नित्य। उनमें से नैमित्तिक प्रलय ही ब्रह्म प्रलय है, जिसमें जगत उत्पत्ति ब्रह्मा जी कल्पांतर में शयन करते हैं तथा प्राकृतिक प्रलय में ब्रह्मांड प्रगति में लीन हो जाता है। ज्ञान के द्वारा योगी का महात्माओं में लीन हो जाना अत्यंतिक प्रलय है और रात दिन जो भूतों का क्षय होता है वही नित्य प्रलय है। प्रकृति से मैं तत्वादि क्रम से जो सृष्टि होती है वह प्राकृतिक सृष्टि कहलाती है और अवान्तर प्रलय के अनंतर जो ब्रह्मा के द्वारा चराचर जगत की उत्पत्ति है वह वैतनिक सृष्टि कही गई है। और हे मुनिश्रेष्ठ, जिसमें प्रतिदिन प्राणियों की उत्पत्ति होती रहती है उसे पुरुषार्थ में कुशल महानुभावों ने नित्य सृष्टि कहा है। इस प्रकार समस्त शरीर में स्थित भूत भावन भगवान विष्णु जगत की उत्पत्ति, स्थिति और प्रलय करते रहते हैं। हे मित्र, सृष्टि, स्थिति और विनाश की इन वैष्णवी शक्तियों का समस्त शरीर में समान भाव से अनर्निश प्रचार होता रहता है। हे ब्राह्मण, ये तीनों महती शक्तियाँ त्रिगुणमयी हैं, अतः जो इन तीनों गुणों को अतिक्रमण कर जाता है वह परम पद को ही प्राप्त कर लेता है, फिर जन्म मरणादि के चक्र में नहीं पड़ता हो। इस प्रकार से Vishnu Puran के प्रथम अंश में सातवें अध्याय की कथा विराम हुई। बोलिए विष्णु भगवान की जय, लक्ष्मी नारायण भगवान की जय। प्रिय श्रोताओं, मैं आशा करता हूँ आपको यह कथा बहुत अच्छी लगी हो, तो कृपा करके वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट बॉक्स में विष्णु भगवान की जय अवश्य लिखें। जय श्री राधे।